Hello friends, welcome back to my channel और मैं हूं sujjata. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आई हूं फाइव अमेजिंग यूज़फुल प्रोडक्ट्स जो आपके किचन में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हूँ। और ये जितने प्रोडक्ट मैंने बाय करे हैं दोस्तों Amazon से बाय करे हैं। तो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। तो मेरा ये पहला प्रोडक्ट है। अक्सर हम जब डिश वॉशिंग करते हैं तो जब बर्तन वॉश करते टाइम जो हमारा विम बार होता है वो पूरा लिक्विड ही हो जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा वेस्ट भी हो जाता है। और अगर हम इसकी जगह में डिश जेल भी यूज़ करते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यूज़ होता है। तो इस सिंपल सा सोल्यूशन है ये सोप पंप प्लास्टिक डिस्पेंसर, ये डिश वॉशर, आप इसे स्टोरेज भी बोल सकते हैं। बहुत ही अच्छा और बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है। इसमें आपको अपना लिक्विड डालना है जो भी आप डिश जेल यूज़ करते हैं, और यहाँ पे ये सारा पंप करके सारा बाहर निकल जाता है। इसमें आपको कोई भी वेस्टेज नहीं होता। तो चलिए आपको उसको यूज़ कैसे करना है। तो इसमें आपको डालना है अपना मनपसंद जो भी आप लिक्विड सोप यूज़ करती हैं वो आपको इसमें ऐड करना है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी इसमें ऐड करती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है, इसलिए थोड़ा सा जितनी क्वांटिटी में हम इसमें पानी ऐड करते हैं वो सारा पानी मैं यहीं पे ऐड कर लेती हूँ। और पानी और जो सोप है उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम कि इसमें एक अच्छा सा झाग क्रिएट हो और बर्तन अच्छे से वॉश हो हमारे। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसका कैप हम लगा लेंगे। बस अब हमने इसका कैप लगा लिया है। तो जब आप इसे ऊपर से प्रेस करेंगे तो उससे क्या होगा, जितना भी इससे लिक्विड निकलता है, पानी निकलता है, वो देखिए ये सारा बाहर आता है और ये एक्स्ट्रा कुछ भी वेस्ट नहीं होता है। तो बस जो भी आपका स्पॉन्ज है इस तरह आप इसे प्रेस करिए और ये देखिए सारा इसमें जितना भी झाग था, फॉर्म था, वो सारा निकलने लगा है और आसानी से आप इससे अपने बर्तनों को वॉश कर सकती हो। बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है और जितने भी इन प्रोडक्ट का प्राइस होगा वो मैं स्क्रीन में मेंशन कर लूँगी। इस प्रोडक्ट से आपके कोई भी डिश जेल वेस्ट नहीं जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपके फेस में कोई शाइन नहीं है, कोई ग्लो नहीं है। तो आज मैं आपके साथ बात करने जा रही हूँ दोस्तों mamaearth की vitamin C फेस वॉश की with vitamin C and turmeric. ये बना है दोस्तों for skin illumination. Vitamin C आपको पता ही है हमारे स्किन के कोलेजन लेवल को बूस्ट करने में हेल्प करता है, हमारे स्किन को ग्लोई बनाता है। अगर आपके स्किन में बहुत ज़्यादा पिंपल्स है तो vitamin C आपके लिए बेस्ट है। इसमें मिलते हैं आपको बहुत ही अच्छे ingredients, castor oil, lemon oil, turmeric extract, aloe vera extract, जो हमारे स्किन को फाइन लाइन से, रिंकल से और पिंपल से दूर रखते हैं।
ये product paraben free, silicone free, dermatologically tested और ऑल स्किन टाइप्स हैं।
mamaearth की सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों, ये एक इंडियन ब्रांड है और हमें हमेशा इंडियन ब्रांड को सपोर्ट करना चाहिए। और एक ये प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड है। जितना ज़्यादा ये प्लास्टिक को यूज़ करते हैं उससे कई ज़्यादा ये प्लास्टिक को रिसाइकिल करते हैं।
अगर आप अपनी स्किन में और ज़्यादा ग्लो और शाइन लेके आना चाहती है तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ mamaearth का skin illuminate face serum with vitamin C and turmeric.
अभी आपको मैंने सारे Vitamin C के फ़ायदे बताए हैं। ये फॉर स्किन radiant, आपके स्किन से फाइन लाइंस को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। ये इस तरह की, की पंप की बॉटल में आपको मिलेगा। इसमें भी paraben free, silicone free, dermatologically tested और ऑल स्किन टाइप्स है ये।
अगर इसे आप mamaearth से शॉपिंग करेंगे तो दोस्तों मेरा कूपन कोड यूज़ करने पे आपको इसमें मिलेगा ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट। मेरा कूपन कोड है sujjata 2021, जो स्क्रीन में मेंशन कर दूंगी। ये प्रोडक्ट्स दोस्तों आपको Amazon, Nykaa, Purplle पे भी अवेलेबल होंगे, तो आप वहां से जाके भी इन्हें बाय कर सकते हो। और इन सभी का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
तो अक्सर बर्तनों को वॉश करते टाइम जो पानी का फोर्स आता है बहुत ही स्पीड से आता है और हमारे जो हाथ के स्लीव्स हैं वो पूरे भीग जाते हैं। अभी तो मेरे बर्तनों का जो फोर्स है वो एकदम स्पीड से नहीं आ रहा है क्योंकि शाम का टाइम है, टंकी में पानी कम हो जाता है तो उसकी स्पीड भी कम हो जाती है।
तो इसके लिए मैंने बाय करा था ये वाटर सेविंग स्प्रिंकल, जिसमें एक रोटेटिंग वायर टाइप की लगी है कि जिसे आप कहीं पे भी रोटेट कर सकते हो, जैसे सिंक के कॉर्नर्स को क्लीन करने में। तो चलिए देखते हैं कि ये कितना काम करता है कि नहीं करता है। तो ये पहले इसका हम आगे का नोज़ल हटा देंगे क्योंकि इसके साथ ये फिट नहीं होगा। तो टैप का नोज़ल हटाने के बाद हम अब इसे फिट करेंगे। तो बस इसके अंदर एक रबड़ होती है जिसे आपको फिट करना होता है कि पानी इससे बाहर ना जाए। प्राइस वाइज तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ये चीप प्राइस में था। तो इस तरीके से देखिए एक रबड़ होती है, वो लगाने के बाद अब मैं इसकी कैप यहाँ पे लगा लूँगी। बट आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपका जो टैप है वो इसी टाइप का हो, नोज़ल उसका इस टाइप का हो। अगर आपका दूसरे टाइप का नोज़ल होगा तो उसमें ये फिट नहीं होगा। तो देखिए नोज़ल तो फिट हो चुका है। अब देखते हैं इसमें पानी आता है कि नहीं आता है। तो ये पानी तो उसमें नहीं आ रहा है, मैंने दो तीन बार ट्राई करा उसके बाद, बट इससे बिल्कुल भी पानी नहीं आ रहा था। पता नहीं क्यों, क्योंकि शायद मुझे लगा जो उसके नोज़ल के छेद में बहुत ही छोटा सा होल था, शायद इस वजह से पानी नहीं आ रहा था। दोनों टैप मैंने ओपन करा, फिर मुझे लगा शायद फोर्स के चक्कर में नहीं पानी आ रहा था कि फोर्स कम था। तो देखिए यहाँ से पानी बिल्कुल भी नहीं पास हो रहा है। तो मुझे लगा फोर्स का आई थिंक इसमें सबसे बड़ा वो लफड़ा हो, क्योंकि अगर पानी फोर्स से होता है तो ये बहुत ही उससे चलने लगता है। तो फिर मैंने कहा एक बार मैं इसका शावर ही लगा के देखती हूँ कि ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो इसका हमने शावर ट्राई करा तो देखिए शावर बहुत ही अच्छे से इसका काम कर रहा था। इससे क्या होता है कि ना आपके कपड़ों में स्लीव्स बिल्कुल भी गीले नहीं होते। तो इसमें तीन बटन इसमें दिए गए हैं, तो फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, तीन टाइप के इसमें शावर आपको मिलेंगे जो डिश वॉशिंग करते टाइम बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। अदरवाइज़ पूरे स्लीव्स गीले हो जाते हैं, बहुत ही तेज़ प्रेशर से जब पानी आता है तो उनको वॉश करने में बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती हैं।
तो अक्सर हमें दिक्कत होती है किचन के कैबिनेट्स के ऊपर, अलमीरा के ऊपर क्लीन करना थोड़ा मुश्किल काम होता है। तो इसको क्लीन करने के लिए या हम इस तरीके के स्टूल का यूज़ करते हैं और फिर आपको सफाई करनी होती है, तो उसके लिए मैंने बाय करा है ये इस तरीके का डस्टर।
डस्टर की सबसे खासियत यह है कि ये फ्लेक्सिबल है, आप इसे जिस शेप में चाहे उस शेप में ये टर्न हो जाता है। क्लीनिंग करना इससे और ज़्यादा आसान हो जाता है। तो देखिए मैंने आगे से इसको हल्का सा टर्न करा है और आपको उसको स्ट्रेट करना है, ये बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा। तो आप इसे डायरेक्टली इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हो, हाँ, कि आपको प्लेटफॉर्म क्लीन करना हो या लाइट की कुछ चीज़ें क्लीन करनी हो, कैबिनेट्स क्लीन करने हो, तो इसमें आपको एक स्टिक मिलती है जो काफ़ी डिटैचेबल और फोल्डेबल भी है। आप इसका जितनी भी लेंथ आप इसकी बढ़ाना चाहते हो वो बढ़ जाती है। तो बस आपको इस तरीके का इसको कैप हटाना है और इसके साथ इसको आपको अटैच करना है। तो इसकी हाइट काफ़ी ज़्यादा लंबी है, मतलब आ, शायद आठ फीट से भी ऊपर की इसकी हाइट मुझे लगी। तो देखिए इस तरीके से इसे ओपन करके ये और हाइटेड हो जाता है। तो इससे मैं अपनी वॉल को भी क्लीन कर सकती हूँ। तो देखिए ये वॉल भी क्लीन हो रही है। इस तरीके से आप रख के अपने किचन के कैबिनेट्स को क्लीन कर सकते हो। आपके जो रूम में अलमीरा होती है उस टॉप वाले पोर्शन को क्लीन कर सकते हो। काफ़ी अच्छा और यूज़फुल मुझे ये लगा। प्राइस वाइज भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे। प्राइस जितने भी हैं मैंने स्क्रीन में मेंशन करे हैं। तो देखिए इससे आप गीज़र वगैरह सारी चीज़ें आसानी से क्लीन कर सकते हो, वॉल क्लीन कर सकते हो। तो ये वाला प्रोडक्ट मुझे रियली बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है, मेरा ये पुराना डाइनिंग टेबल है, जिसकी कंडीशन देख के आप इसका पता लगा सकते हो, बहुत ज़्यादा पुराना है। तो इसके लिए मैं मंगाना चाह रही थी कुछ चेयर कवर, तो मुझे थोड़ा डाउट था कि अच्छे निकलेंगे कि नहीं निकलेंगे, बट रियली दोस्तों इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा औसम है। ये स्ट्रेचेबल है, आपकी चेयर किसी भी साइज़ की होगी ये आसानी से इसमें फ़िट हो जाएगा। इसका साइज़ काफ़ी डबल हो जाता है, स्ट्रेचेबल है, प्रिंट भी इसका बहुत अच्छा है, एकदम प्योर कॉटन मटेरियल का ये है। ये छः के पीसेस में आपको मिल जाएंगे, फोर के पीसेस में मिल जाएंगे। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शन है। तो ये कुछ इस तरीके का मैंने पुरानी डाइनिंग टेबल को इस तरीके से लगा लिया है और उसके साथ मैंने बाय करे हैं इसके कंट्रास्ट में इस तरीके की डाइनिंग मैट, जो ये भी मुझे प्राइस वाइज बहुत ही सही लगे, शायद वन फिफ्टी अराउंड ऑफ था, जो भी मुझे प्राइस एग्जैक्ट पता नहीं है। तो इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी निकल के आई है। इन दोनों प्रोडक्ट्स में आपको कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, तो आप वहाँ से जाके इन्हें देख सकते हैं। तो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है दोस्तों,
अक्सर हमें अपने बाथरूम में हैंड वॉश, फेस वॉश, मैं तो ज़्यादातर फेस वॉश अपने बाथरूम में रखती हूँ, इस तरीके की ज़रूरतों की आवश्यकता पड़ती है। बट ये अगर हम किचन सिंक के बगल में रखते हैं तो वो काफ़ी अनऑर्गेनाइज लगता है। तो इसको ऑर्गेनाइज़ करने के लिए मैंने बाय करा है ये multipurpose kitchen bathroom shelf wall holder, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो ये इस तरीके का है, इसमें आपको कोई भी ड्रिल वगैरह नहीं करना पड़ेगा। ये प्लास्टिक मटेरियल का बना हुआ है। इसमें आपको मिलती है पीछे से ये इस तरीके की शीट, जिसको आपको रिमूव करके इसे वॉल पे स्टिक करना है और ये इस तरीके के हुक्स जिसे आप रिमूव भी कर सकते हो और दोबारा होल्ड भी कर सकते हो। तो देखिए ये इस तरीके का आपको अटैच करना है इसमें, ये आसानी से इसमें अटैच्ड हो जाएगा। तो ये आपको दो के सेट में मिलता है। तो मैंने अपने किचन सिंक पे ऑलरेडी लगा रखा है साइड से, तो देखिए ये इजीली रिमूव हो जाता है इसमें और फिर आप इसे अटैच कर सकते हो। ये दो के सेट में मिलता है, ये टू कलर्स में मुझे मिला है। कलर्स इसमें आपको रैंडमली मिलते हैं शायद, तो आप देख लीजिएगा। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इन सभी प्रोडक्ट्स के जो लिंक है दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से जाके इन्हें बाय करना चाहते हो तो आप इसे डेफिनेटली बाय कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छा वेट भी ले सकता है, आप वाइपर हैंड वॉश रख सकते हैं। इसे आप अपने बाथरूम में भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी यूज़फुल मुझे ये प्रोडक्ट लगा।
अक्सर ये मैं चाह रही थी कि काफ़ी टाइम से लूँ, बट ये मुझे खुद ही डाउट हो रहा था कि लूँ कि नहीं लूँ, काम करेगा तो अक्सर हमारे जो सिंक में या किचन सिंक में या बाथरूम के सिंक में काफ़ी सारे छोटे बाल या कबाड़ा फंस जाता है, जिससे जो वाटर है वो पास नहीं होता, पानी पास नहीं होता, जो नाली है वो ब्लॉकेज हो जाती है। तो उसके लिए मैंने इस तरीके का ये टूल्स मंगाया है, जिसे आप पीछे से प्रेशर दोगे तो आगे से इस तरीके का एक हुक से खुल जाता है, जिससे हम एकदम से उसको प्रेस करेंगे तो जितने भी इसमें बाल और कबाड़ा जो भी फंसा होता है वो निकल जाता है। तो इसके साथ मुझे दिक्कत ये होगी कि जो मेरा सिंक का पाइप था उसके अंदर ये नहीं गया क्योंकि उसका होल छोटा था। तो इसको बस मैं हल्का सा ट्राई करके देखना चाहती थी ये काम करेगा कि नहीं करेगा। तो देखिए इसको मैंने लगाया हल्का सा, ये देखिए बिल्कुल किनारे से मैं इसे डाल रही हूँ क्योंकि ये अंदर नहीं घुस रहा है। इसका थोड़ा सा जो नोज़ल है वो थोड़ा बड़े साइज़ का है और जो ये पाइप है इनके नोज़ल्स थोड़ा छोटे साइज़ के हैं, बट ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल मुझे लगा, तो आप इसे डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। काफ़ी यूज़फुल वाले प्रोडक्ट हैं। बाय करने से पहले आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि जो आपके सिंक के पाइप का है ये निकलता है कि नहीं निकलता है, इसका जो छेद है वो कितने बड़े हैं। अदरवाइज़ ये प्रोडक्ट आपके लिए वेस्टेज है। हाँ, आप इसे अपनी नाली को क्लीन करने में, उसमें जो छोटे छोटे पाइप्स होते हैं उसको क्लीन करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आई होप दोस्तों आज का ये वीडियो आपको मेरा पसंद आया होगा। तो पसंद आएगा तो क्या करना है, आपको एक लाइक करना है। मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए कि इनमें से आपको कौन सा वाला प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा पसंद आया।